तो हम शुरुवात करें हैं लोगमत पार्लिमेंटरी अवर्ड्स फोर्थ एडिशन दो फॉर्स्ट इस बेस्ट पार्लिमेंटरियन ओफ दे यर एज मेंबर अफ लोगसभा एवी प्लीज श्री असदुद्दीन ओवैसी देश के हरे कोने में अपनी अलग पहचान रखने वाले ओवैसी ओल इंडिया मजलिसे इतिहादुल मुसलिमीन के राष्ट्रिय अध्यक्ष हैं और हैदरबाद लोग सभाक्षित्र से सांसद हैं संसद से न्यूज चैनलों तक ओवैसी जब अपने तर्कों और शर्टों पर बोलते हैं तो उन्हें सुनना बेहत दिल्चस्प होता है पेशे से वकील और प्रिकेट के शौकीन ओवैसी एक ऐसे परिवार से आते हैं जिनका लंबा राजनीतिक इतिहास रहा है पिलहाल ओवैसी की पार्टी की पहुँच भी देश के कई राजियों में है संसद में उनके उत्कृष्ट योगदान को देखते हुए हम उन्हें लोकसभा काटेगरी में बेस्ट पार्लिमेंटेरियन ओफ दे यार 2022 से सम्मानित का बेहग गौरवानमित महसूस कर रहे है जिनके लिए खबरों में रहना बहुत सामान्य बात है कभी ये खुद खबर में होते हैं तो कभी खबर इनकी बज़े से होती है श्री असादूतीन ओवेसी बेस्ट पार्लिमेंटरियन ओफ दे यार 2022 मेंबर और तो लोकसभा लोकसभा के बाद उच्च सदन संक्षिफ्ट प्रतिक्रिया के लिए खुरेशी साथ को आमद बहुत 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 शुक्रिया जूरी के चेर्मेंट साहब का और तमाम आराकीन का कि जुनों ने मुझे इस खाबिल समझा और मैं लोकमत के तमाम दर्दार बादरस का और जिम्मेदारों का भी शुक्रियादा करता हूं कि इस तरह का अवार्ट का फंक्शन आप इने खाद अम्मल में ला रहे हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे वतने अजीज में आज सबसे बड़ा खत्रा अगर किसी चीज़ को है तो थेयरी ओफ सपरेशन ओफ पावर्स को है और उम्मीद करते हैं कि ये आईवान लोक सभा हो राजा सभा हो वो अपनी आजादगी को बरकरार रखेगा और मुझे अम्मीद है कि हम पाले मेंट किसाब